सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dhananjai है। आज इस Video में हम लोग काफ़ी <laughs> इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं। हंस इसलिए रहा हूँ क्योंकि सबके लिए ज़रूरी है, सबके लिए। बट मेरी हंसी जो आई है वो आई है सारे उन सारे स्टार्टअप ओनर्स या कंपनी मालिक या जो खुद ओन कर रहे हैं Business को, उनके लिए। क्योंकि मैं SALARY HIKE बोल रहा हूँ तो सारे एम्प्लॉई मांगेंगे और उनको उनकी जेब से जाना है तो दुख उनको होने वाला। बट कोई नहीं, आ, जो SALARY HIKE के जो मैं पैरामीटर्स बताने वाला हूँ उन सब पैरामीटर्स में जो खरा उतरेगा उससे कंपनी को ही फायदा होगा। So company owners, startup owners, मालिक, directors, HR owners, HR heads, सबको फायदा होने वाला। आप SALARY HIKE ऐसे नहीं देने वाले हो, because मैं जो पैरामीटर बताने वाला हूँ उससे मैं श्योर शॉट गारंटी दे सकता हूँ कि आपकी SALARY बढ़ेगी और आपको जो ओनर्स हैं उनको बढ़ाते हुए अच्छा लगेगा। मैंने अपनी खुद की SALARY नाइन एंड हाफ ईयर्स यानी लगभग लगभग दस साल मैंने काम किया था अपनी लाइफ का, 2004 टू 2013 तक, दिसंबर तक, और उसमें मैंने अपनी SALARY 12 टाइम्स, 12 गुना बढ़ाई थी। तो वो सारे टिप्स मैं आपको दूंगा, कंपनी में कैसे SALARY HIKE की जाती है, कैसे आप बेटर नेगोशिएट करो, कैसे आप बिना शायद कहे आपकी SALARY बढ़ जाए। ये सारे पॉइंट्स आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। कुल मिला के 5 पॉइंट्स होगा। पहला पॉइंट है why you should get higher salary than your current one. Second point है Rate yourself with PEERS, अपने साथ वाले लोगों के साथ अपने आप को रेट करो। उसके बाद तीसरा है Monitor market trend. Market, market के ट्रेंड को भी जानना आपको जरूरी है, अदरवाइज आप कैसे you know rate करेंगे, कैसे आप SALARY अपनी हाइक का एक्सपेक्ट करोगे। फोर्थ पॉइंट है add skills and solve bigger problems. और उसके बाद फिफ्थ पॉइंट है negotiate with HR and boss. एक एडिशनल पॉइंट देने वाला हूं जो सबके लिए फ्री का पॉइंट है, <laughs> सारे पॉइंट ही फ्री के हैं, लेकिन फिर भी वो ये है कि अगर ये नहीं होता है तो क्विट या स्विच करना कैसे उसको हम बेटर बना सकें। तो इन सारी बातों पे हम लोग बात करेंगे। बट आगे बढ़ने से पहले एज यूजुअल मेरा रिक्वेस्ट होगा, channel पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए आगे मत बढ़िएगा और लाइक जरूर करिए Video को अगर पसंद आए, और इसको Share भी करिए अपने दोस्तों में। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि why should you you know HR offer you better और more salary than the current, या why should you get more salary. आप ज़्यादा SALARY लेना क्यों चाहते हो और क्यों डिजर्व करते हो? पहली बात एक होता है ग्रीड है यार, ज़्यादा मिलना आज किसे बुरा लगता है, लेकिन कंपनी के पैरामीटर में तो ऐसा नहीं होता। तो सबसे पहले एक अगेन मैं पिछले बॉस की बात बताऊंगा, एक टर्म होता है डिजर्व then desire. आप देखिए आप अपनी SALARY को जस्टिफाई कर पा रहे हैं। अगर आप जस्टिफाई कर रहे हैं अपनी SALARY को तो आप डिजर्व नहीं करते हाइक की, क्योंकि आप तो अपनी SALARY को ही जस्टिफाई कर रहे हो। आप अगर अपनी SALARY को ग्रो करवाना चाहते हैं तो you have to solve bigger problems, you have to solve their other verticals problem, if not vertical then office का ही कोई ऐसा प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जिससे कंपनी को आपसे ज़्यादा फ़ायदा मिले। क्योंकि कंपनी आपको पैसे क्यों देगी ज़्यादा? नेचुरली वो तब देगी ना जब आप ज़्यादा वैल्यूएबल होंगे, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे मैं अपना एग्जाम्पल बता रहा हूँ। मैं जिस कंपनी में काम करता था वहाँ पे फ्रीक्वेंट ट्रांजिशन बहुत होता था, मतलब बहुत लोग कंपनी छोड़ छोड़ के जाते रहते थे, यानी एट्रिशन रेट ज़्यादा था। तो ऐसे केसेस में क्या होता है कि एचआर कंपनी का बड़ा परेशान रहता था। मैंने शायद एक वीडियो में और बताया था। तो मैं क्या करने लगा, मैं उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने लगा। ऑल दो मैं बिल्कुल भी एचआर से रिलेटेड काम नहीं था, मेरा ऑपरेशन में था एक तरह से, लेकिन मैं एचआर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने लगा। जब मैं एचआर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने लगा तो उनके लिए थोड़ा आसानी हो गई। सब काम एचआर ही करता है, डायरेक्टर के साथ तो एचआर का ही इंटरेक्शन होता है। वहाँ से मुझे एज मिलने लगा। फिर मैं कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व करने लगा। मैं ऑपरेशन, मैं अगर मार्केटिंग में हेल्प करने लगा तो वो भी एक एड ऑन सुविधा हो गई। हालाँकि आपको पता है, थोड़ा सा मैं आज के you know करीब करीब 20 साल पहले की बात कर रहा हूँ, तो आज आपको किसी दूसरे वर्टिकल में घुसने में कई बार दिक्कत होगी, क्योंकि लोग अलाउ नहीं करते, एटलीस्ट मार्केटिंग में तो अलाउ नहीं करेंगे, बट हेल्प जरूर आपसे ले सकते हैं। तो आप हेल्प करो और आप अच्छा करोगे तो कंपनी में वो बात धीरे धीरे ऊपर जाएगी। यानी डिजर्व देन डिजायर। आप देखो आप कितनी प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, क्योंकि एक्चुअल जो जिस काम के लिए आप हायर किए गए हो सिर्फ वही कर रहे हो तो आप बिल्कुल हाई SALARY के डिजर्व नहीं करते, जितना मिलना मिलेगा। और एक तरह से इन्फ्लेशन बेस्ड आपको इंक्रीमेंट भी साल भर में मिलता रहता ही होगा आपको। तो अगर आप प्रॉब्लम बिगर सॉल्व कर रहे हैं तो जाइए और बात करिए, आप डिजर्व करते हैं अगर कंपनी अपने आप नहीं बढ़ा रही है तो। दूसरे पॉइंट पे आ जाते हैं, rate yourself with the peers. आपके साथ आपके प्रोफाइल पे you know कुछ लोग तो और होंगे ही होंगे। आप अपने आप को रेट करिए वहां भी कि क्या आपके जो पीयर्स हैं जो काम कर रहे हैं वही काम आप भी कर रहे हो, आप उनसे कितना बेटर कर रहे हो, उनसे कितनी ज़्यादा इफिशियंटली कर रहे हो, उनसे ज़्यादा कितना आप कंपनी को बचा के देते हो। देखो क्या है कि कंपनी को आप दस रुपये दोगे तो कंपनी आपको उसमें से एक रुपया निकाल के देगी एक तरह से SALARY के टर्म में। तो आप कंपनी का कितना बेनिफिट कर रहे हो, आपकी वजह से कंपनी कितना फ्लरिश कर रही है, आपकी वजह से कंपनी कितना ग्रो कर रही है, और आप कितने एफिशिएंट हो as compare to with your other colleagues. तो ये जरूर कंपेयर करना है, तभी आप इफेक्टिवली अपनी डिजर्वेंस कंपनी के सामने रख सकते हो। एक और मेरा मुद्दा है, कई बार आप देखते हो किसी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए कोई बंदा ज़्यादा SALARY पे रह, रह होगा, कोई कम पे होगा। कई बार लोग नेगोशिएशन स्किल बहुत अच्छी होती है तो एचआर के साथ वो नेगोशिएट कर लेते हैं। कुछ मामले में लक भी होता है, जब एक पर्टिकुलर नीड होती किसी प्रोफाइल पे किसी बंदे की तो एचआर ज़्यादा भी दे देता है, और जब नीड नहीं होती है तो अच्छे बंदे को भी शायद उतनी ऑफर नहीं करता जितना वो डिजर्व करता है। तो ऐसी सिचुएशन भी आती है, तो लक का फैक्टर होता है, लेकिन टाइम के साथ सब सब्सिडाइज हो जाता है और जो टैलेंटेड बंदा है उभर के आ जाता है। ये तो हर कॉरपोरेट में होता है। तीसरा पॉइंट मेरा ये है, monitor market trend. Market trend क्या कह रहा है? पता चल रहा है कि मार्केट ट्रेंड कह रहा है कि आपके जॉब प्रोफाइल पे बहुत सारे लोग अवेलेबल हैं सस्ती SALARY पे, तो धीरे धीरे अगर कोई नया एचआर आ गया, नया डायरेक्टर आ गया, उसने कॉस्ट कटिंग की सोची सोची कि यार हमारे यहाँ तो जीएंट लोग हैं, हमारे यहाँ तो बहुत सारे you know ऐसे वाइट एलिफेंट है, इनको हटाओ और कॉस्ट कटिंग करो, इतने पैसे में तो हम दो लोग को हायर कर लेंगे। तो आपको हर बार आपको देखना पड़ेगा मार्केट ट्रेंड क्या है। अगर मार्केट ट्रेंड आपकी अपनी पोजीशन पे ज़्यादा SALARY है, ज़्यादा SALARY मिल रही है, कहीं कहीं बार शहर और सिटी का भी होता है डिपेंडेंसी, आप जिस शहर में हैं वहाँ पे वही SALARY चल रही है और आप कई बार इनर्शिया की वजह से आपका घर है या आप कई साल से वहाँ हो गए, आप उसको छोड़ना नहीं चाहते। तो ये फैक्टर आप देखिए कि मार्केट ट्रेंड क्या है, आपके शहर में जनरली उस जॉब प्रोफाइल के लिए कितनी SALARY है। इवन SALARY जितनी भी है उससे आप ज़्यादा मांग सकते हैं, डिजर्व कर सकते हैं अगर आप परफॉर्मर हैं। आपके शहर में किसी पर्टिकुलर जॉब प्रोफाइल 50,000 जनरली सारी कंपनीज दे रही हैं, plus minus five, so you can go up to 70,000, आराम से आप जा सकते हो, थोड़ा ज़्यादा मेहनत करके और नेगोशिएट करके और परफॉर्म करके। फोर्थ पॉइंट मैं आप लोग से बोलूँगा वो है add skills and solve bigger problem again. Bigger problem तो हर हेडिंग में बोलूँगा। ऐड स्किल्स का मतलब क्या हुआ, आप मान लीजिए सेल्स में है और सेल्स में आपका काम है direct B to B, you know business to business या B to C business to customer आप जा रहे हो, वहाँ पे आप देखो कि क्या कुछ इंटेलिजेंस ऐड करने पे, क्या कुछ टेक्नोलॉजी ऐड करने से आपकी परफॉर्मेंस बढ़ रही है क्या। फॉर एग्जाम्पल, मैंने, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने पावर बीआई का एक कोर्स किया। सो व्हाट आई बिलीव, हालांकि मैंने उसको एक ही दो जगह यूज़ किया, व्हाट आई बिलीव कि पावर बीआई को यूज़ करके मैं प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा बना रहा हूँ। जब मैंने पावर बीआई यूज़ किया तो मुझे बहुत सारे गिफ्टेड यू नो प्रेजेंटेशन के स्लाइड्स मिले, प्री डिजाइंड टेम्पलेट्स मिले। अब मुझे लगता है कि मेरा प्रेजेंटेशन और बेटर हो सकता है। तो सिमिलरली अगर आप मार्केटिंग में हैं, सेल्स में हैं या ऑपरेशन में हैं, जहाँ पे आपको प्रेजेंटेशन देना पड़ता है, जहाँ पे आपको प्रोजेक्शंस देना पड़ता है, तो वहाँ पे आप अगर अपने कुछ स्किल ऐड करेंगे, उसके बेसिस पे थोड़ी चीज़ें बेटर दिखा पाएँ, बेटर प्रोजेक्ट कर पाएँ या बेटर कन्वर्ट कर पाएँ, तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदा होगा। चलो दूसरे स्किल की बात करें, suppose you are performing, you are working on a software, software पे आप कम काम कर रहे हो, लेकिन आपने पैरेलली कुछ और सारे ए आई टूल, चैट जीपीटी या गूगल्स का जो नया ए आई बेस्ड टूल आया है, उन सब पे काम करके अपनी प्रोडक्टिविटी, अपनी इफिशियंसी को और बेटर कर दिए, आप अपने स्किल को और बढ़ा दिए और अब आप, आप उतने ही समय में ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व कर पा रहे हो। तो यहाँ भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अपनी SALARY इंक्रीमेंट का। पांचवा पॉइंट है negotiation with HR and boss. कई बार नेगोशिएशन में हमें एक डर रहता है, हमें लगता है कि अगर हम बोलेंगे तो यार कहीं फायर ना कर दें, गलत इमेज ना चला जाए। बट जब भी आप नेगोशिएशन करें तो विद सॉलिड रीजन करें।
प्री अपॉइंटमेंट ले लें, बात करके जाएँ, लेकिन सॉलिड रीजन होना चाहिए कि सॉलिड रीजन क्या है। कई बार हमें लगता है कि एचआर हमारी नहीं सुनेगा और इसकी वजह से हम एक कंपनी को छोड़ देते हैं। That is really very very wrong thing. ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, बाद में आपको बहुत पछतावा होगा, क्योंकि जिस कंपनी में आप दस साल से हैं, आठ साल से, चार साल से हैं, उसको आप बस एजम्पशन पे छोड़ दे रहे हैं कि आप कहेंगे और ये नहीं माना जाएगा, क्योंकि लोगों के साथ ऐसा नहीं हुआ है। ऐसे केसेस में ट्राई करने में कोई बुराई नहीं, क्योंकि आप तो छोड़ ही रहे हैं ना, so just give a try. ऐसे केसेस में ज़्यादातर चांस है कि आपकी बात रह जाए और you get a settlement somewhere near by your asking, और आपकी ग्रोथ भी अच्छी होगी और आपकी जो जो लॉयल्टी है, इंटीग्रिटी है, वो ही बनी रहेगी। और जो सिक्स पॉइंट मैंने बोला था कि क्विट करना जॉब का, जॉब क्विट करने से, स्विचिंग बार बार करने से कई बार हम अच्छी SALARY ले लेते हैं। इसको मैं नेगेटिव नहीं मानता। अगर आप करियर में ग्रोथ चाहते हैं, आप चाहते हैं कि यार अनसर्टेनिटी तो हर जगह प्राइवेट में है, तो क्यों ना हम इसको ग्रो करें, और जल्दी जल्दी ग्रो करके भी कई बार लोग अच्छी SALARY ले लेते हैं। बट उसमें फ्रीक्वेंट आपको तैयार रहना होगा सिटी टू सिटी ट्रैवल करने का। कई बार सेम शहर में सारी अपॉर्चुनिटी नहीं होती है, लेकिन एक अच्छा आइडिया होता है। कई कई बार मैंने देखा है कि एक बंदा कंपनी से जाता है, ए कंपनी से बी में, बी से सी में, फिर सी से दोबारा ए में आ जाता है और अच्छे पैकेज पे आता है। उस टाइम जो ए में उसके साथ लोग काम कर रहे होते हैं उससे वो ज़्यादा पैकेज पे आता है। तो ऐसा भी सिचुएशन कई बार देखा गया है। लेकिन इन सभी केसेस में यही है कि आपको एक थंब रूल है, प्रॉब्लम बड़ी सॉल्व करनी पड़ेगी, आपको प्रूव करना पड़ेगा, आप डिजर्व करो देन डिजायर करो। मुझे लगता है आपको SALARY, आपकी SALARY बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता आपको। Thank you very much, bye bye, take care.